ISRO के chandrayaan 2 का vikram lander ही एक लौता यान नहीं है जिससे संपर्क टूटा है। अंतरिक्ष विज्ञान के इतिहास में इससे पहले भी ऐसा हो चुका है। European space agency का एक यान जिससे संपर्क टूट गया था, उसके बारे में 12 साल बाद जानकारी मिली थी। वह मिली भी, लेकिन उससे संपर्क नहीं हो पाया। यानी उम्मीद खोने की जरूरत नहीं है। जी हाँ, ISRO वैज्ञानिकों ने तो vikram lander को करीब 35 घंटे बाद ही खोज लिया था। अब प्रयास सिर्फ इस बात का हो रहा है कि vikram lander से संपर्क स्थापित हो जाए। तो चलिए जानते हैं उस यान की रहस्यमयी कहानी जो 12 साल बाद मिला था। हुआ यूं कि European space agency ने मंगल ग्रह के लिए 2 जून 2003 को एक लैंडर लॉन्च किया था। इसका नाम था beagle 2। पूरे मिशन का नाम था Mars expression mission. जून में लॉन्च किए गए इस लैंडर को 6 महीने बाद यानी 19 दिसंबर 2003 को मंगल पर पहुंचाना था। यान पहुंचा भी, लेकिन उसी दिन इससे European space agency से संपर्क टूट गया। करीब 2.5 महीनों तक beagle 2 से संपर्क करने की कोशिश की गई, लेकिन उसने पृथ्वी से भेजे गए किसी भी संदेश का जवाब नहीं दिया। अंत में फरवरी 2004 में इस मिशन को नाकाम घोषित कर दिया गया था। जी हाँ, esa ने beagle 2 मिशन को मंगल पर इसलिए भेजा था ताकि वहां के जरिए जीवन की संभावना का पता लगाया जा सके। बीगल से संपर्क टूटने के बाद esa Mars exploration mission के orbiter से कई बार संपर्क करने की कोशिश की गई, लेकिन ऐसा संभव नहीं हुआ। orbiter से ऐसी तस्वीरें भी नहीं मिली कि यह पता चल सके कि वहां हुआ क्या था। करीब 12 साल बाद जब अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा का यान मार्स रिकॉन्सेंस orbiter मंगल से जानकारियां जमा करने के लिए उसकी कक्षा में चक्कर लगा रहा था, तब उसने 16 जनवरी 2015 को beagle 2 की तस्वीरें ली। इस बीच beagle 2 मिशन के कर्ता धर्ता कॉलिन पेलिंगर की भी मौत हो चुकी थी। नासा से मिली तस्वीरों से पता चला कि beagle 2 अपने तय लैंडिंग वाली जगह से करीब 5 किमी दूर पड़ा था। मंगल के इस इलाके को इसीडिस प्लेनेशिया कहते हैं। तो दोस्तों, फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। अगर आपको ये न्यूज़ पसंद आई तो लाइक और शेयर करें, साथ ही अपने व्यूज हमें comment करके जरूर बताएं।